हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Maths 1 Algebra का Practice Set 3.3। हमने इसके पहले के दो प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, Practice Set 3.1 एंड 3.2। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर प्लेलिस्ट का लिंक आएगा, जिस पे जाकर आप लाइन वाइज 9th स्टैंडर्ड के पॉलिनॉमियल्स के तो देख ही सकते हैं वीडियोस, बाकी सारे वीडियोस भी देख सकते हैं। आज हम शुरू करेंगे Practice Set 3.3, जिसमें हम दो कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं। एक है synthetic division और दूसरा है linear division. अभी 3.2 में हम लोगों ने नॉर्मल डिवीजन देखा ना पॉलिनॉमियल्स का, बचपन से जो डिवीजन करते आ रहे थे ऐसा वाला, वो वाला करके देखा। अब दो नए मेथड देखने हैं डिवीजन के, ठीक है। दोनों बहुत ही ईजी मेथड्स है और दोनों मेथड्स में मस्त दिमाग यूज होता है, इसलिए सॉल्व करने में बहुत मजा आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको synthetic division करना है, linear division करना है एंड quotient एंड remainder लिखना है। मैं पहले दो क्वेश्चंस जो है वो सिर्फ synthetic division से सॉल्व कराऊंगा ताकि आपके दिमाग में synthetic division एक बार अच्छे से घुस जाए। फिर मैं वही दो क्वेश्चंस साथ में linear division से कराऊंगा, ठीक है। एक बार सिंथेटिक दूसरा लीनियर, एक बार सिंथेटिक दूसरा लीनियर किया तो दोनों में से एक भी मेथड आपको दिमाग में नहीं जाएगा, इसलिए पहले first question and second question synthetic division से सॉल्व करते हैं। एक और बात याद रखना है बच्चों कि जब भी synthetic division आप यूज कर रहे हो तो आपको चेक करना है कि जो डिवाइजर है ना यहाँ पे वो ऐसा ही होना चाहिए कि वेरिएबल, ठीक है, वेरिएबल माइनस समथिंग या वेरिएबल प्लस समथिंग। ये जो वेरिएबल है ना उसका डिग्री 1 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो आपका वेरिएबल हमेशा ऐसा होगा, x plus a, x minus three, y plus four, y minus seven. ये नंबर के यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है। ये लेटर के यहाँ पे भी दूसरा कुछ हो सकता है, एम माइनस फाइव, लेकिन ये डिग्री देखो हर एक का डिग्री 1 है और बाजू में ऐसे वाले टर्म्स है, तभी आप synthetic division यूज कर सकते हो। नाइन्थ स्टैंडर्ड में ऐसा कभी नहीं होगा कि आप लोगों को कुछ और सम दिया और बोला synthetic division से करके बताओ, ऐसे बोला एम स्क्वायर माइनस फाइव, कर ही नहीं सकते। यहाँ पे जैसे ही 2 आया ये क्वेश्चन synthetic division से हो ही नहीं सकता। ओके, याद रखना है फैक्ट, लेकिन नाइन्थ स्टैंडर्ड में बहुत ज़्यादा काम नहीं आने वाला है, आगे जाके आपको हो सकता है काम आए। चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है two m square minus three m plus ten divide by m minus five. ये जो है इसको बोलते हैं डिविडेंड, इसको बोलते हैं डिवाइजर। ये दो चीज उसने हमको दी है, हमको निकालना है quotient एंड remainder. कौन से मेथड से? पहले synthetic division से। तो डिविडेंड क्या दिया है यहाँ पे देखो, ये रहा। अब जब भी आप यहाँ से डिविडेंड कॉपी करें तब आपको ध्यान रखना है कि जो भी डिविडेंड है वो हमेशा इंडेक्स फॉर्म में होना चाहिए। इंडेक्स फॉर्म मतलब यहाँ पे जो भी मैक्सिमम डिग्री है, क्या है 2, तो 2 से लेके 0 तक हर एक डिग्री का टर्म उसमें होना चाहिए। अगर नहीं है तो हम क्या करते हैं, 0 ऐड करते हैं, याद है। फॉर्चुनेटली फर्स्ट क्वेश्चन में उसने ऐसा डायरेक्ट इंडेक्स फॉर्म में दिया है, इसमें सारे डिग्री के टर्म्स है। देखो यहाँ पे 2 डिग्री है, यहाँ पे 1 है और 10 के साथ m 0 है, तो 2 से लेके 0 तक सब टर्म्स है, तो ऑलरेडी इंडेक्स फॉर्म में। तो डिविडेंड ऐसे का ऐसा कॉपी कर लो यहाँ पे, two m square minus three m plus ten.
ओके, अब इसका कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ डिविडेंड कैसे लिखेंगे, हम लोग इसके कोएफिशिएंट्स चेक करेंगे। इसका 2 माइनस 3 एंड 10 है ना कोएफिशिएंट, तो हम लोग लिखेंगे 2 माइनस 3 10। ये हमने सीखा था Practice Set 3.1 में कोएफिशिएंट फॉर्म कैसे लिखते हैं। नेक्स्ट है डिवाइजर। डिवाइजर मतलब ये जिससे हम डिवाइड करने वाले हैं, तो वो है m माइनस फाइव। अब इसमें हमेशा ये साइन के साथ इसको सर्कल कर देना, ठीक है, हमेशा। फिर नीचे लिखना है ऑपोजिट ऑफ जो भी यहाँ पे नंबर है, क्या नंबर है, माइनस फाइव। माइनस फाइव का ऑपोजिट क्या आएगा, फाइव। अगर यहाँ पे प्लस फाइव होता तो अपन लिखते हैं ऑपोजिट ऑफ प्लस फाइव क्या आएगा, माइनस फाइव। प्लस का ऑपोजिट माइनस, माइनस का ऑपोजिट प्लस, ठीक है। तो ऑपोजिट ऑफ जो भी ये नंबर है यहाँ पे वो यहाँ पे आ जाएगा। इसमें बहुत सारी और डिटेल्स होती है, बताऊंगा बाद में, पहले क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। अब synthetic division सॉल्व करने के लिए जैसे हम लोग कैसे नॉर्मल डिवीजन में ऐसा लिखते थे और यहाँ पे डिविडेंड लिखते थे और यहाँ पे डिवाइजर लिखते थे, है ना, फिर ऐसे यहाँ पे नंबर डाल के मल्टीप्लाई करते थे, ये छतरी बनानी पड़ती थी ना, वैसे यहाँ पे भी आपको एक अलग मेथड से बनाना पड़ेगा। क्या बनाएंगे देखो, ऐसे बनाना पड़ेगा। इसमें दो लाइंस यहाँ पे आएगी, एक लाइन इधर एक लाइन इधर नंबर्स की, और यहाँ पे इसको जो दो नंबर्स यहाँ पे आए उनको ऐड करके लिखना है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, यहाँ पे जैसे छतरी के अंदर यहाँ पे हम डिविडेंड लिखते थे ना, यहाँ पे हम लोग डिविडेंड ही लिखेंगे लेकिन उसका कोएफिशिएंट फॉर्म लिखेंगे। क्या है, टू माइनस थ्री टेन, तो यहाँ पे लिख दिया टू माइनस थ्री टेन। ओके, फिर नॉर्मल डिवीजन में यहाँ पे हम लोग लिखते थे m माइनस फाइव ना, तो अभी यहाँ पे m माइनस फाइव लिख, नहीं लिखना, ये जो ऑपोजिट आया है ना वो लिखना है। क्या आया ऑपोजिट, फाइव, तो यहाँ पे हम लिख देंगे फाइव। ओके, अब ये स्टेप्स एकदम ध्यान रखना। यहाँ पे जो पहला नंबर है वो ऐसे का ऐसा सीधा है बेचारा, ऐसे का ऐसा नीचे आ जाएगा, तो टू है तो टू आया। फिर क्या करने का, फाइव और ये वाला जो नंबर है इसको मल्टीप्लाई करने का, मतलब जो भी यहाँ पे है और यहाँ पे उसको मल्टीप्लाई करो, फाइव टू जार टेन और उसको यहाँ पे लिखने का, तो आया हमको फाइव टू जार टेन। फिर ये दोनों को ऐड करना है, माइनस थ्री प्लस टेन, मतलब टेन माइनस थ्री क्या आ जाएगा, प्लस सेवन, उसको सिर्फ सेवन लिख सकता हूं ना, तो यहाँ पे लिख दिया सेवन। फिर से जो भी इधर आया ना उसको ये वाले नंबर से मल्टीप्लाई करना है, तो फाइव सेवन जार क्या है, फाइव सेवन जार है थर्टी फाइव, कहाँ लिखेंगे इधर, तो यहाँ पे लिख दिया थर्टी फाइव। और ये जो दो नंबर्स है ना हमेशा उनको ऐड करना है, टेन प्लस थर्टी फाइव, देखो यहाँ पे भी ऐड किया था ना, टेन प्लस थर्टी फाइव क्या होता है, टेन प्लस थर्टी फाइव होता है फोर्टी फाइव। काम खत्म।
जो लास्ट में नंबर आया उस पर बॉक्स बना देना है। क्यों बनाना है सब मैं आपको बताता हूँ। ये जो बॉक्स बनाना बच्चों, ये अपना रिमाइंडर है, ठीक है, और ये जो आया ना ये अपना quotient है। लेकिन quotient आप बोलेंगे टू और सेवन कैसे हो सकता है? अगर डिविडेंड आपने कोएफिशिएंट फॉर्म में लिया तो quotient भी कोएफिशिएंट फॉर्म में ही आएगा। तो ये जो टू और सेवन है कोएफिशिएंट फॉर्म में है, तो यहां पे से डिवीजन देख के आप सीधा लिख सकते हो remainder is equal to 45, जो लास्ट में है वो रिमाइंडर है। एंड नेक्स्ट क्या है, quotient. तो ये जो है ये कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ quotient है, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ quotient, ये आ जाएगा टू सेवन। अब कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ quotient नहीं पूछा है उसने, वो तो हमने निकाला, उसने तो quotient निकालने बोला है, और रिमाइंडर, रिमाइंडर हमने निकाल दिया। quotient क्या आएगा इसमें से, कितने टर्म्स है कोएफिशिएंट में, एक दो, तो डिग्री क्या आएगा, जो भी कोएफिशिएंट्स है माइनस वन, टू माइनस वन कितना होता है वन, मतलब पहले का वन होगा सेकंड का जीरो होगा। तो टू के साथ क्या आएगा, क्या है वेरिएबल, यहाँ पे वेरिएबल है m, तो इधर आएगा टू एम प्लस सेवन। ये कैसे आया समझा क्या बच्चों? हमने ये सीखा था कोएफिशिएंट फॉर्म कैसे लिखते हैं, कोएफिशिएंट फॉर्म से हम लोग नॉर्मल फॉर्म में कैसे लेके आते हैं, इंडेक्स फॉर्म में। यहाँ पे देखो ये दो टर्म्स है ना, दो टर्म्स है, डिग्री कैसे निकालेंगे, टू माइनस जो भी आया माइनस वन, तो आया वन, तो जो भी आंसर आने वाला है उसका डिग्री वन आने वाला है। तो यहाँ पे डिग्री वन वाला टर्म आएगा, यहाँ पे डिग्री जीरो वाला टर्म आएगा, टू एम एंड यहाँ पे seven m zero. M zero क्या होता है, वन होता है, इसलिए एम जीरो लिखने की जरूरत नहीं है। अगर ऐसा होता तो टू सेवन थ्री, तो तीन टर्म्स है ना, डिग्री क्या आएगा three minus one which is two, तो टू डिग्री आना चाहिए। तो जैसे ही आपने टू सेवन थ्री लिखा था ना, तो two m square plus seven m plus three m zero, देखो टू यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन और जीरो, तीनों टर्म्स आएंगे, पर एम जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, खाली थ्री लिखा तो भी चलेगा। ओके, तो यहाँ पे टू सेवन में से आपको आया टू के साथ एम, सेवन के साथ एम रेस टू जीरो, लेकिन लिखने की जरूरत नहीं है एम जीरो, इसलिए टू एम प्लस सेवन लिख दिया। तो ये था अपना synthetic division. आपको यकीन नहीं हो रहा ना कि ऐसे करने से आपको रिमाइंडर और quotient आ गया। तो एक काम करता हूँ, ये वाला डिवीजन मैं आपको नॉर्मल जो हम लोग डिवीजन करते थे ना ऐसे वाला, वो करके भी दिखाता हूँ क्या आता है। देखो एक बार सेम क्वेश्चन मैंने जो हम लोग बचपन से डिवीजन करते आ रहे हैं वही मेथड से सॉल्व करके बताया। अभी हम लोग ने किया था ना 3.2 में, जहां पे हम लोग एक्सप्लेनेशन लिखते थे कि यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा। सेम मेथड फॉलो किया, quotient क्या आया देखो two m plus seven, remainder आया 45।
synthetic division जब किया था तो उसमें भी quotient आया था two m plus seven and remainder आया था फोर्टी फाइव। अब इसमें से कौन सा इजी है, पहला मेथड के सेकंड मेथड? आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये वाला ज़्यादा इजी है, लेकिन ये ज़्यादा इजी होता है synthetic division. और आपको ऐसा नहीं भी लग रहा है तो कोई चॉइस नहीं है। उसने बोला synthetic division से करो और आपने ये वाला मेथड यूज़ किया ना, तो ऐसे जो ये सर्कल बना है ना जीरो, उतना मार्क्स मिलेगा। तो नहीं अच्छा लगता है तो भी अच्छा लगाओ ज़बरदस्ती, क्योंकि वो लोग पूछेंगे कि कौन से डिवीजन मेथड से करना है। हाँ, अगर उन्होंने बोला कि डिवाइड करके बताओ तो फिर आपकी मर्जी है, आपको ये डिवीजन यूज़ करना है, synthetic division यूज़ करना है, कि जो अब आगे सीखेंगे linear division वो यूज़ करना है, ठीक है, आपकी मर्जी। लेकिन जनरली वो लोग बोलेंगे कि भाई ये मेथड से सॉल्व करो। ओके, तो ये मैंने देखो नॉर्मल मेथड से भी आपको सॉल्व करके बताया तो सेम आंसर आता है, आना ही चाहिए सेम आंसर, डिवीजन ही कर रहे हैं ना, खाली अलग अलग मेथड्स हैं। ओके, तो यहाँ पे अब ये synthetic division फिर से एक बार देख लो। इसके बाद मैं इसका linear division अभी नहीं करा रहा, पहले मैं सेकंड क्वेश्चन भी synthetic division से सॉल्व करके बताऊंगा ताकि आपके दिमाग में synthetic division एक बार अच्छे से बैठ जाए। वीडियो पॉज कर लो, देख लो एक बार। ये चार स्टेप्स जो है एकदम ध्यान रखना, हमेशा लिखेंगे हम लोग हर एक क्वेश्चन के लिए। यहाँ पे डिविडेंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप याद रखें कि इंडेक्स फॉर्म में ही होना चाहिए, डिग्री हाईएस्ट से लेके जीरो तक के हर एक टर्म्स होने चाहिए। ओके, और अगर आपको एक कोएफिशिएंट फॉर्म से ये कैसे लिखा हो नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोगों को 3.1 के वीडियो को देखना पड़ेगा अच्छे से, क्योंकि वहां पे मैंने एकदम अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि कोएफिशिएंट फॉर्म से आप नॉर्मल इंडेक्स फॉर्म में कैसे लिखते हैं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन में दिया है x raise to four plus two x cube plus three x square plus four x plus five को डिवाइड करना एक्स प्लस टू से। जैसे मैंने आपको बताया, मैं आपको दो क्वेश्चन synthetic division से बताऊंगा, फिर उसके बाद सेम दो क्वेश्चन हम लोग linear division से करेंगे। तो synthetic division के लिए क्या था रूल, पहले आपको इसको जो डिविडेंड है, जो डिवाइड होने वाला है, उसको इंडेक्स फॉर्म में लिखना है। इंडेक्स फॉर्म मतलब हाईएस्ट डिग्री देखो क्या है, फोर, तो फोर से लेके जीरो तक सारे टर्म्स होने चाहिए। फोर थ्री टू कुछ नहीं मतलब वन, और यहाँ पे एक्स रेस टू जीरो, मतलब पहले से इंडेक्स फॉर्म में, तो उसमें तो कोई टेंशन नहीं है। तो इसका कैसे लिख देंगे हम लोग, पहले डिविडेंड, डिवाइजर, अपोजिट साइन। तो यहाँ पे सबसे पहले ये डिवाइड होने वाला है तो वो यहाँ पे लिख दिया इंडेक्स फॉर्म में। इंडेक्स फॉर्म में नहीं होता तो इंडेक्स फॉर्म में हम ज़बरदस्ती उसको लिखते हैं। कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ डिविडेंड, इसका कोएफिशिएंट फॉर्म क्या आएगा, देखो यहाँ पे, यहाँ पे कोई कोएफिशिएंट नहीं मतलब वन, तो उधर वन लिख दिया। फिर नेक्स्ट क्या है टू, उसके बाद थ्री फोर फाइव, तो लिख दिया टू थ्री फोर फाइव। ये फाइव भी एक्स रेस टू जीरो का कोएफिशिएंट है ना, इसलिए फाइव भी कोएफिशिएंट आता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे फाइव भी आ जाएगा। ये हो गया हमारा coefficient form of dividend. Divisor क्या है? डिवाइजर मतलब जिससे डिवाइड कर रहे हैं, एक्स प्लस टू, तो यहाँ पे लिख दिया एक्स प्लस टू। अब इसमें मैंने आपको बताया था ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नेक्स्ट स्टेप में हम लोग इसका ऑपोजिट साइन लिखेंगे। ऑपोजिट ऑफ प्लस टू क्या आ जाएगा? ऑपोजिट ऑफ प्लस टू आ जाएगा माइनस टू, ठीक है। तो अब बना दो दो लाइंस, उसमें हम लोग कोएफिशिएंट लिखेंगे और डिवाइजर लिखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले डिवाइजर लिख देते हैं माइनस टू, तो यहाँ आ गया माइनस टू। फिर कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ डिविडेंड जो डिवाइड होने वाला है, ऐसे याद रखने का। इसमें हम लोग क्या लिखते हैं, पहले डिविडेंड लिखते हैं, फिर यहाँ पे डिवाइजर लिखते हैं। वैसे ही यहाँ पे ऐसा बना के यहाँ पे डिवाइजर और अंदर डिविडेंड, लेकिन दोनों में यहाँ पे कोएफिशिएंट फॉर्म आएगा और यहाँ पे ऑपोजिट साइन जो होगा वो, ठीक है। स्टेप्स याद रखने, ये माइनस टू आ गया, डिविडेंड क्या आएगा वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ लिख दिया one two three four five. First step क्या होता है? फर्स्ट स्टेप होता है ये वन सीधा साधा बेचारा नीचे आता है और वन आ जाता है। या फिर आप ऐसा सोच सकते हो कि फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है मतलब ज़ीरो, तो वन प्लस ज़ीरो क्या आएगा वन। जो भी नंबर यहाँ पे है ना हमेशा वो यहाँ पे आता है फर्स्ट स्टेप में, ओके। तो यहाँ पे लिख दिया वन। उसके बाद क्या होगा, मैं एरो बना रहा हूँ ताकि आपको समझे कि ये सीधा यही नंबर आता है। अब नेक्स्ट स्टेप में ये इससे मल्टीप्लाई होगा, minus two into one, minus two into one हो जाएगा माइनस टू। कहाँ लिखेंगे माइनस टू? माइनस टू इधर आएगा। हमेशा ऐसे करते हैं, देखो इसको मल्टीप्लाई करते हैं फिर इधर लिखते हैं, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे इधर लिखेंगे, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे इधर लिखेंगे, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे इधर लिखेंगे, ठीक है। अब ये ऐड करो, टू प्लस माइनस टू कितना हो जाएगा ज़ीरो। नेक्स्ट इसको और इसको मल्टीप्लाई करो, minus two into zero, zero को किससे भी मल्टीप्लाई करो आंसर जीरो आता है, वो कहाँ पे लिखेंगे इधर, तो इधर हमको आया जीरो। फिर थ्री प्लस जीरो, इनको ऐड करना होता है ना, थ्री प्लस जीरो होता है थ्री। फिर इसको और इसको मल्टीप्लाई करो, minus two into three, three मतलब plus three, minus into plus आ जाएगा माइनस, टू इंटू थ्री आ जाएगा सिक्स, तो आंसर आया माइनस सिक्स। नेक्स्ट स्टेप में इन दोनों को ऐड करो, four minus six, minus six बड़ा है इसलिए आंसर तो नेगेटिव आएगा, फोर माइनस सिक्स आ जाएगा माइनस टू। नेक्स्ट स्टेप में ये minus two into minus two, minus into minus आ जाएगा प्लस, फिर टू इंटू टू आ जाएगा फोर। प्लस लिखने की जरूरत नहीं है ना, फोर खाली लिखूंगा तो भी प्लस फोर ही होता है, ठीक है। अब फाइव प्लस फोर कर दो, फाइव प्लस फोर आ गया नाइन, खत्म हो गया। अब यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करके आगे कुछ है भी नहीं ना यहाँ पे लिखने के लिए, जहां तक ये जाता है वहां तक लिखना है। तो लास्ट में जो आया उसके बाजू में बना दो बॉक्स, ओके। ये जो आया ये है अपना रिमाइंडर। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, therefore remainder is equal to nine. Quotient कैसे निकालेंगे? ये जो है ना one zero three minus two, ये है अपना कोशेंट, लेकिन कौन से फॉर्म में है? कोएफिशिएंट फॉर्म में। तो यहाँ पे लिखेंगे coefficient form of quotient equal to क्या आ जाएगा? Coefficient form of quotient one zero three minus two. अब इसमें से देख के आपको कोशेंट लिखना है। कैसे लिखेंगे? देखो ऐसा सोचो, one zero three minus two ऐसे है, कितने टर्म्स हैं? फोर टर्म्स है, मतलब डिग्री क्या आएगा? Four minus one which is three. तो यहां से शुरू होगा degree three, degree two, degree one, degree zero. Variable क्या था? वेरिएबल था अपना एक्स, तो यहां से शुरू होगा डिग्री, तो चार टर्म थे तो डिग्री थ्री आएगा, तो यहां से शुरू होगा degree three x S to three, degree two x S to two, degree one x S to one, खाली एक्स लिख सकते हैं, और डिग्री जीरो मतलब एक्स एस टू जीरो। ठीक है, फिर टर्म्स क्या आ जाएंगे? One multiplied by x cube one x cube plus zero into x square zero plus three into x minus two into x raise to zero. इसको सिंप्लीफाई करके लिख सकते हो खाली एक्स क्यूब, ये तो आएगा ही नहीं, जीरो है इसलिए, प्लस थ्री एक्स, फिर ये minus two x raise to zero क्या लिख सकते हैं? वन, तो आएगा माइनस टू, तो यहाँ लिख दिया माइनस टू। ठीक है, तो ऐसे हम लोग ये वाले कोएफिशिएंट फॉर्म को नॉर्मल पॉलिनोमियल में लिखेंगे। कैसे? X cube plus three x minus two. ये आपको लिख के नहीं बताना, ये मैं इरेज कर रहा हूँ, ये मैंने आपको थ्री पॉइंट टू में या थ्री पॉइंट वन में ऑलरेडी सिखाया हुआ है। ओके, तो ये इरेज कर देते हैं। आया समझ में? तो हम लोगों ने सिंथेटिक डिवीजन यूज करके रिमाइंडर भी निकाल लिया एंड कोशेंट भी निकाल लिया। ओके, तो हमारा सिंथेटिक डिवीजन एकदम क्लियर होना चाहिए अभी। अब हम करते हैं linear division. कि linear division नेक्स्ट लेक्चर में करना है, पहले synthetic division सीखना है। synthetic division पे थोड़े क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं क्या खुद से? थर्ड वाला खुद से करेंगे, फिर मैं जो कर रहा हूँ उससे कंपेयर करना है। चलो वैसे करते हैं। थर्ड वाला क्वेश्चन यहाँ पे देख लो, वीडियो पॉज कर लो एंड ये खुद से सॉल्व करो। अभी पॉज नहीं करोगे ना तो थोड़ी देर बाद मेरा सोल्यूशन दिख जाएगा, इसलिए अभी के अभी पॉज कर दो। ओके, तो ऐसे आएगा सोल्यूशन। देखो यहाँ पे डिविडेंड दिया था y cube minus two one six, लेकिन हमको जब डिविडेंड लिखना है सिंथेटिक डिवीजन के लिए तो हम लोगों को कैसे लिखना पड़ेगा? इंडेक्स फॉर्म में। मतलब मैक्सिमम डिग्री कितना है? थ्री, हाईएस्ट डिग्री होता है उसको ही डिग्री बोलते हैं ना, हाईएस्ट पावर को। तो थ्री से लेके जीरो तक सब टर्म्स होने चाहिए। थ्री वाला है और जीरो वाला है, बीच में टू और वन आना चाहिए ना। तो देखो टू वाला नहीं है तो जीरो वाई स्क्वायर, वन वाला नहीं है तो जीरो वाई, ये दो एक्स्ट्रा टर्म्स घुसा दिए जबरदस्ती।
तो अब देखो सब आ गए थ्री टू वन और यहाँ पे कुछ नहीं है, मतलब वाई रेस टू जीरो है ना। तो कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ डिविडेंड क्या आ गया, इसका कोएफिशिएंट वन, इसका जीरो, इसका जीरो एंड यहाँ पे माइनस टू वन सिक्स आया था यहाँ तक। अगर यहाँ पे मिस्टेक हुआ है तो अभी वीडियो पॉज करके वापस यहाँ से ट्राई करो, तो आपका एटलीस्ट ये वाला पार्ट प्रैक्टिस हो जाएगा। अगर आपका आ गया है तो आगे देखो क्या किया मैंने। डिवाइजर क्या दिया है, वाई माइनस सिक्स, इसमें इसको बॉक्स बनाएंगे। अच्छा एग्जाम में इसको बॉक्स मत बनाओ, ये अभी मैं मेथड सिखा रहा हूँ ना इसलिए बना रहा हूँ बॉक्स, ठीक है। आप अंडरलाइन कर सकते हो एग्जाम में चाहिए तो। फिर ऑपोजिट ऑफ माइनस सिक्स क्या होता है, प्लस सिक्स ना, खाली प्लस सिक्स लिखने की जरूरत नहीं है, सिक्स लिखेंगे तो भी प्लस सिक्स ही होता है। फिर नेक्स्ट स्टेप में हम लोग ये ऐसे बनाएंगे, इधर कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ डिविडेंड आएगा one zero zero minus two one six और यहाँ पे ये जो ऑपोजिट लिखा है सिक्स वो आएगा। सबसे पहले वन ऐसे ही फ्री में नीचे आएगा, सिक्स वन ज़ार सिक्स, फिर जीरो प्लस सिक्स ऐड किया तो सिक्स आ गया, फिर सिक्स सिक्स ज़ार थर्टी सिक्स, फिर जीरो प्लस थर्टी सिक्स किया तो थर्टी सिक्स आ गया, फिर सिक्स इंटू थर्टी सिक्स आ जाएगा टू वन सिक्स, फिर minus two one six plus two one six आ जाएगा जीरो। ये दिख रहा है कैसे जा रहा है, इधर से ऐसे, फिर इधर से ऐसे, फिर इधर से ऐसे, और यहाँ पे हमेशा एडिशन होता है। ओके, तो यहाँ पे जो लास्ट नंबर आया वो रिमाइंडर होता है, तो उसको बॉक्स बना दिया, रिमाइंडर लिख दिया जीरो। नेक्स्ट ये क्या है, ये है कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ quotient. कितने टर्म्स है, एक दो तीन, मतलब जो आंसर आएगा उसका डिग्री टू होगा। फर्स्ट का कोएफिशिएंट है वन, तो डिग्री टू, डिग्री वन, वन लिखने की जरूरत नहीं है ना, एंड डिग्री जीरो, ये वाई रेस टू जीरो लिखने की भी जरूरत नहीं है, तो आ जाएगा y square plus six y plus खाली थर्टी सिक्स। तो ये आ गया अपना आंसर। आया आप लोगों को ये? नहीं आया तो टेंशन मत लो, अभी तक तीसरा सम ही है, लेकिन अच्छा मेथड है ना synthetic division, कितना इजीली हो जाता है। एक बार आपको स्टेप्स पता चल गए तो बहुत ही इजीली हो जाता है। ओके, पक्का समझा? अगर आपको खुद से आया है तो मुझे कमेंट्स में बताओ कि आपने खुद से किया और आपको इसका आंसर राइट आया है। अच्छा टेंशन मत लो, linear division से भी मैं हर एक क्वेश्चन, पहले जो तीन क्वेश्चन है वो linear division से भी कराऊंगा, लेकिन अभी मुझे चाहिए था कि आप synthetic division एक बार अच्छे से समझ जाए। डन? तो आज हम लोगों ने synthetic division सीखा, नया मेथड था डिवीजन का, एंड उसमें मैंने आपको क्वेश्चन नंबर वन, टू एंड थ्री करवाए। तीन क्वेश्चन बचे हैं, कर लेते हैं क्या सॉल्व? थर्ड वाला तो आपने खुद से ट्राई किया ही है, अब फोर्थ फिफ्थ सिक्स के लिए थोड़ा स्पीड जाएंगे तो चलेगा ना, मेथड तो आपके समझ में आ ही गया है। और फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग linear division से ऑल सिक्स क्वेश्चन सॉल्व कर देंगे। तो इस बार ऐसे करते हैं, लेक्चर खत्म नहीं करते हैं यहाँ पे, फोर्थ फिफ्थ सिक्स भी सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। थके नहीं हो ना अब तक? पंद्रह बीस मिनट का वीडियो हुआ है, थको मत। पहले तीन क्वेश्चन कर लिए, नेक्स्ट तीन कर लेते हैं और 3.3 का एक पार्ट तो खत्म कर लेते हैं synthetic division वाला। चलो फोर्थ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
तो फोर्थ क्वेश्चन में दिया है two x power four, three x cube, four x minus two x square. देखो यहाँ पे फोर थ्री टू, ऑर्डर इधर करना पड़ेगा ना इंडेक्स फॉर्म में, हाईएस्ट से लोएस्ट जाते हैं। और फोर एक्स वन है ना इसका, एक जीरो वाला टर्म नहीं है वो घुसा देंगे। एक्स प्लस थ्री अपना डिवाइजर है, ठीक है। तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको? तो मैंने यहाँ पे जो भी टेबल आता है वो ऑलरेडी भर दिया है, क्योंकि तीन क्वेश्चन मैंने आपको लिख लिख कर बताया। अब डिविडेंड लिखना है। डिविडेंड देखो यहाँ पे इंडेक्स फॉर्म में नहीं है, तो हम लोग क्या लिखेंगे डिविडेंड को? टू एक्स पावर फोर ऐसे का ऐसा आएगा। नेक्स्ट क्या है, थ्री एक्स क्यूब, वो भी ऐसे ही आएगा। फिर क्यूब के बाद स्क्वायर टू वाला आना चाहिए, तो टू वाला ये टर्म है ना, माइनस टू एक्स स्क्वायर, तो उसको थोड़ा आगे लिख दिया। फिर टू के बाद वन वाला, ये एक्स वन वाला है ना, तो फोर एक्स लिख दिया। अभी खत्म नहीं हुआ, यहाँ पे एक्स रेस टू वन है, एक जीरो वाला टर्म डालना पड़ेगा ना, तो वहां पे हम लोगों ने हवा में से कहीं से तो एक टर्म लेके आए zero x raise to zero. Okay, ये एक्स रेस टू जीरो यहाँ पे नहीं लिखेंगे तो चलेगा, लेकिन लिख दो ताकि मिस्टेक होने का कोई चांस ही ना हो। ओके, तो ये एक बार इंडेक्स फॉर्म में आ गया। फिर कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ डिविडेंड क्या आएगा, शुरू करो यहाँ से। इसका कोएफिशिएंट क्या है, टू, फिर थ्री, फिर माइनस टू, तो यहाँ पे लिख दिया टू थ्री माइनस टू, उसके बाद था फोर और उसके बाद था ज़ीरो, तो लिख दिया फोर और ज़ीरो। डिवाइज़र क्या है अपना, डिवाइज़र है एक्स प्लस थ्री, तो यहाँ पे लिख दिया एक्स प्लस थ्री। फिर मैंने हैबिट बनाया था ना, इसको अंडरलाइन करेगा बॉक्स बना दो। प्लस थ्री का ऑपोजिट क्या आएगा, माइनस थ्री, ठीक है, यही है ना ऑपोजिट ऑफ, जो भी है उसका ऑपोजिट लेना है। तो यहाँ पे डिवाइज़र आ जाएगा माइनस थ्री और यहाँ पे क्या आएगा dividend, two three minus two four zero. ये कहाँ से आया, ये वाला है, देखो two three minus two four zero. पहले स्टेप में ये टू सीधा ऐसे ही नीचे आएगा तो मुझे मिलेगा यहाँ पे टू, फिर माइनस थ्री इंटू टू आ जाएगा माइनस सिक्स, फिर three minus six, minus six बड़ा आंसर नेगेटिव आएगा तो आएगा माइनस थ्री, फिर minus three into minus three, minus into minus हो जाएगा प्लस थ्री थ्री ज़ार नाइन, तो इधर आ जाएगा नाइन, फिर माइनस टू प्लस नाइन मतलब नाइन माइनस टू तो आ जाएगा सेवन, फिर minus three into seven, minus into plus मतलब माइनस थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, तो आ जाएगा माइनस ट्वेंटी वन, फिर फोर माइनस ट्वेंटी वन हो जाएगा माइनस सेवनटीन, फिर minus three into minus seventeen, minus into minus plus तो आ जाएगा प्लस, और आगे क्या आएगा थ्री इंटू सेवनटीन ना, थ्री इंटू सेवनटीन आ जाएगा फिफ्टी वन, फिर जीरो प्लस फिफ्टी वन हो जाएगा फिफ्टी वन। फिफ्टी वन पे ख़त्म हो गया तो इस पर हम लोग एक बॉक्स बना देंगे। फिफ्टी वन क्या आ जाएगा अपना रिमाइंडर।
एंड ये जो है ये क्या है, ये कोएफिशिएंट फॉर्म ऑफ क्वोशेंट, तो ये क्या है two minus three seven minus seventeen. Okay, यहाँ पे देख लो। अब इसको कैसे लिखेंगे क्वोशेंट को, देखो कितने टर्म्स हैं, वन टू थ्री फोर और वेरिएबल एक्स है, तो चार टर्म है, तो डिग्री क्या आएगा फोर माइनस वन थ्री। तो थ्री कैसे आएगा, यहाँ पे x cube x square x और एक्स रेस टू जीरो, जो नहीं लिखेंगे खाली माइनस सेवनटीन आएगा। तो मुझे क्वोशेंट मिलेगा two x cube minus three x square plus seven x minus seventeen. तो यहाँ पे क्वोशेंट लिख दो two x cube minus three x square plus seven x minus seventeen. तो ये आ जाएगा अपना फाइनल आंसर। समझा कैसे किया synthetic division? कुछ नया नहीं किया है, यहाँ पे एक खाली है zero x raise to power zero वाला था जो आपको आना चाहिए, लेकिन ये अलग टाइप का सम गिनो जिसमें ये भी आपने ले लिया। अब इसमें क्या कर सकते हैं और डिफिकल्ट से डिफिकल्ट, ऑर्डर चेंज किया था इन्होंने, हमने ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में कर दिया। वैसे ही करना है, फोर के बाद थ्री, थ्री के बाद टू, ऐसा नहीं होना चाहिए कि फोर के बाद वन आया, वन के बाद टू आया, टू के बाद थ्री आया। डिसेंडिंग मैक्सिमम ज़्यादा से लेके जीरो तक सारे टर्म्स आने चाहिए। ओके, वीडियो पॉज करके देख लो एक बार, नोटबुक में कॉपी कर लो। चलो नेक्स्ट करते हैं। तो देखो मेरे पास तो बहुत बड़ा एडवांटेज है, मैं ये वाला पार्ट हर जगह से कॉपी करके पेस्ट कर सकता हूँ, आप लोगों को तो लिखना पड़ेगा। अब क्या दिया है question, x raise to four minus three x square minus eight divide by x plus four. ये देखो फोर के बाद टू आ रहा है, टू के बाद यहाँ कुछ नहीं जीरो, तो एक थ्री का टर्म मिसिंग है और एक वन का टर्म मिसिंग है, तो उसको ज़बरदस्ती घुसा देंगे। बाकी डिसेंडिंग ऑर्डर में ही है, फोर थ्री टू वन जीरो, तो थ्री और वन का टर्म ऐड कर देंगे। तो कैसे आएगा देखो, एक्स रेस टू फोर तो आ जाएगा, फिर माइनस थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, फिर माइनस एट आएगा। बीच में क्या क्या घुसाना है, एक थ्री वाला टर्म तो जीरो एक्स क्यूब और दूसरा एक वन वाला टर्म, वन मतलब zero x raise to one, खाली जीरो एक्स लिखेंगे तो चलेगा। आ गए सारे टर्म्स, फोर थ्री टू वन और कुछ नहीं मतलब एक्स रेस टू जीरो। ठीक है, तो इसका कोएफिशिएंट फॉर्म क्या आएगा, इसका कोएफिशिएंट फॉर्म आएगा यहाँ पे वन जीरो माइनस थ्री, फिर जीरो माइनस एट, पांच है ना, one zero minus three zero minus eight. Next है डिवाइजर, डिवाइजर क्या है यहाँ पे एक्स प्लस फोर, तो लिख दो यहाँ पे एक्स प्लस फोर, उसमें ये वाला पार्ट अंडरलाइन करो। ये प्लस फोर का ऑपोजिट क्या होता है, प्लस फोर का ऑपोजिट होता है माइनस फोर। फिर यहाँ पे माइनस फोर आया तो इधर माइनस फोर लिख दो।
और यहाँ पे coefficient form of dividend one zero minus three zero minus eight, तो यहाँ लिख दिया one zero minus three zero minus eight. फिर बहुत सिंपल है, पहला वन तो ऐसे ही नीचे आ जाएगा, तो यहाँ पे हम लोगों ने वन ले लिया नीचे। नेक्स्ट ये minus four into one, minus four into one आ जाएगा माइनस फोर। नेक्स्ट स्टेप में ये दोनों को ऐड कर दो, जीरो प्लस माइनस फोर आ जाएगा माइनस फोर। फिर ये माइनस फोर और माइनस फोर को मल्टीप्लाई करो, minus into minus plus four into four हो जाएगा सिक्सटीन, तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस सिक्सटीन, खाली सिक्सटीन लिख सकते हो ना प्लस सिक्सटीन को। Minus three plus sixteen, sixteen बड़ा है मतलब पॉजिटिव आंसर आएगा, सिक्सटीन माइनस थ्री हो जाएगा थर्टीन हो जाएगा यहाँ पे। फिर minus four into thirteen, minus into plus negative, तो यहाँ पे नेगेटिव आएगा। फिर थर्टीन इंटू फोर कितना होता है, थर्टीन इंटू फोर होता है fifty two. What is zero minus fifty two, zero minus fifty two is minus fifty two. फिर यहाँ पे minus four into minus fifty two, minus into minus plus, plus लिखने की जरूरत नहीं है। फोर इंटू फिफ्टी टू कितना होता है चेक करो, टू फोर ज़ार एट या four two ज़ार eight, four five ज़ार ट्वेंटी, टू जीरो एट, तो यहाँ पे आ जाएगा two zero eight. Two zero eight minus eight आ जाएगा टू हंड्रेड। तो ये जो टू हंड्रेड आया है ना लास्ट वाला, ये है अपना remainder. Okay, and coefficient form of quotient क्या है, ये वाला part one minus four thirteen minus fifty two, one minus four thirteen minus fifty two. Quotient लिखने के लिए थोड़ी जगह चाहिए होगी ना, अभी यहाँ पे कम पड़ेगी जगह। क्वोशेंट कैसे लिखेंगे, देखो आपको कोएफिशिएंट फॉर्म पता है कितने टर्म्स हैं, वन टू थ्री फोर, या फिर देख लो one two three four. Degree क्या आएगा, four minus one which is three, मतलब यहाँ पे आएगा एक्स क्यूब, थ्री था ना, एक्स स्क्वायर एक्स, और यहाँ पे एक्स रेस टू जीरो, ये एक्स मतलब एक्स रेस टू वन, तो क्या लिखेंगे one x cube minus four x square plus thirteen x minus fifty two, वो आ जाएगा अपना क्वोशेंट। तो यहाँ पे लिख दिया one x cube minus four x square plus thirteen x minus fifty two, ये हो जाएगा अपना क्वोशेंट। आया समझ में? ये वन एक्स क्यूब के जगह पे खाली एक्स क्यूब लिखेंगे तो चलेगा ना, हो सकता है आंसर में वन एक्स क्यूब ना दिया हो, सिर्फ एक्स क्यूब दिया हो, तो ऐसा मत सोचना कि आपका आंसर गलत है। वन को इरेज कर दो, ठीक है, तो ये आपका आंसर आ जाएगा x cube minus four x square plus thirteen x minus fifty two. आ गया रिमाइंडर क्वोशेंट। आया समझ में? ये रफ वाला पार्ट भी इरेज कर रहा हूँ ऊपर, फिफ्टी टू इंटू फोर, थोड़े बड़े नंबर थे ना इसमें, लेकिन हमको क्या फर्क पड़ता है, सेम स्टेप्स फॉलो करने हैं, छोटे हो या बड़े नंबर। डन।
चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग सिक्स्थ क्वेश्चन पे, y cube minus three y square plus five y minus one divide by y minus one. यहाँ पे देखो थ्री टू वन और ये वाई रेस टू जीरो, पूरे सारे टर्म्स है, थ्री के बाद टू के बाद वन के बाद जीरो, डिसेंडिंग ऑर्डर। मतलब यहाँ पे डिविडेंड में भी कोई चेंज नहीं है, एकदम ही टाइम पास क्वेश्चन है, इसलिए आपको पता ही है मैं क्या बोलूंगा, आपको खुद से ट्राई करना है, लेकिन मैं सोल्यूशन दूंगा इसका, ठीक है। अभी के अभी पॉज करो, क्योंकि इसके आगे अगर आप वीडियो देखोगे तो सोल्यूशन दिख जाएगा आपको, तो सोल्यूशन नहीं देखना है, पॉज कर दो वीडियो और सॉल्व करो खुद से, ऑनेस्टली करना है खुद से सॉल्व, कोई चीटिंग नहीं। चलो ऐसे आया होगा, डिविडेंड में कोई चेंज नहीं, जो दिया था वही उसने स्टैंडर्ड एकदम इंडेक्स फॉर्म में दिया हुआ था। कोएफिशिएंट फॉर्म क्या आ जाएगा, इधर one minus three plus five मतलब फाइव और माइनस वन। डिवाइजर दिया हुआ है वाई माइनस वन, इसमें देखो ये वाला जो है वो माइनस वन है, उसका ऑपोजिट क्या आ जाएगा प्लस वन, प्लस वन मतलब सिर्फ वन ना, तो इधर लिख दिया सिर्फ वन, ये वाला one minus three five minus one इधर आ जाएगा, ये वन फ्री में नीचे आएगा, वन वन ज़ार one, minus three plus one हो जाएगा माइनस टू, फिर वन इंटू माइनस टू आएगा minus two, five plus minus two आ जाएगा five minus two which is three, one three ज़ार थ्री इधर आ जाएगा, माइनस वन प्लस थ्री आ जाएगा टू, खत्म हो गया, इसके आगे तो कोई टर्म्स ही नहीं है, तो ये टू अपना हो जाएगा रिमाइंडर, तो रिमाइंडर टू लिख लिया। और ये जो तीन है ये है coefficient form of quotient, one minus two three, क्या आ जाएगा, तीन है ना टर्म्स, तो डिग्री टू होगा। वेरिएबल क्या है y, तो देखो डिग्री टू मतलब इधर वाई स्क्वायर, इधर वाई रेस टू वन और इधर y raise to zero. Y raise to one हम लोग लिखते नहीं है ना, खाली वाई लिखते हैं, तो वन वाई स्क्वायर को आप वाई स्क्वायर लिख सकते हो ना खाली, तो इधर लिख दिया वाई स्क्वायर, फिर ये वन नहीं लिखने का, माइनस टू वाई, फिर plus three y raise to zero लिखने की जरूरत नहीं है ना, खाली थ्री लिख सकते हो, तो प्लस थ्री। तो ये आ गया आपका क्वोशेंट। आया आपको खुद से? कहाँ पे मिस्टेक किया किसी बच्चे ने? यहाँ पे ऐसा किया क्या, वन माइनस टू थ्री और कॉमा डाल के यहाँ पे टू भी लिख दिया, चारों टर्म लिख दिया। बहुत ही कॉमन मिस्टेक है वो, एकदम ध्यान रखना है कि लास्ट वाले को बॉक्स बना दो, इसलिए मैं ये सब कराता हूँ कि बॉक्स बना दिया तो समझ जाता है कि भाई यहाँ पे रुक जाना है, रिमाइंडर है। किसी ने यहाँ पे साइन मिस्टेक किया या यहाँ पे एडिशन में मिस्टेक किया, ये कुछ अलग दिख रहा है तो आपको लगा रॉन्ग है, यहाँ पे वन दिया है तो भी गलत नहीं है वो, इधर भी वन लिखा है तो रॉन्ग नहीं है, यहाँ पे वाई रेस टू जीरो लिखा तो भी रॉन्ग नहीं है। ओके, जिसको जिसको खुद से आया कमेंट्स में मुझे बताओ कि ये क्वेश्चन आपने खुद से सॉल्व किया और आपको राइट आया। जिनको नहीं आया टेंशन नहीं है, अभी सोल्यूशन देखा ना, वापस वीडियो पॉज करो और बिना देखे एक बार सॉल्व करो, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। आज मैंने आपको 3.3 का synthetic division सिखाया, जिसमें first second third fourth fifth और सिक्स्थ करवाया। पहले मैं तीन क्वेश्चंस करा के रुकने वाला था यहाँ पे, लेकिन सोचा चलो synthetic division पूरा करा लेते हैं, फिर लेक्चर टू जब कराऊंगा ना उसमें मैं आपको linear division method कराऊंगा। ऐसे मत सोचो कि linear division method डिफिकल्ट है, ईजी है, लेकिन पहले एक मेथड सीख लोगे और उसके ऊपर छह क्वेश्चंस प्रैक्टिस हो गए ना तो दिमाग में मस्त बैठ जाएगा और आप भूलेंगे नहीं कभी।
Synthetic division अगर पहले आपने सीखा है और आपको डिफिकल्ट लगा हो तो प्लीज़ वो भूल जाओ। Synthetic division बहुत ईजी है। ये छः क्वेश्चंस का जो मैंने वीडियो बनाया वो देखो अच्छे से, आपको ईजी लगेगा। ओके, एक बात याद रखनी है आपको, जब भी synthetic division करेंगे तो चेक करेंगे कि डिवाइजर हमेशा यही फॉर्म का हो। देखो यहाँ पे variable minus something, variable minus something, variable plus something, variable plus something, variable plus something, variable minus something. और ये वेरिएबल का डिग्री देखो हर जगह वन है। M मतलब m raise to one, y मतलब y raise to one, x मतलब x raise to one and y मतलब y रेस टू वन। ठीक है। एंड सेकेंड चीज, ये जो डिविडेंड आप लिखेंगे वो हमेशा आप इंडेक्स फॉर्म में लिखेंगे। हर एक डिग्री प्रेजेंट होनी चाहिए, डिग्री हाईएस्ट जो है उसके बाद जीरो तक। ठीक है, तो आज का वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी synthetic division ईजी लगे। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब। हम ऐसे ही सारे प्रैक्टिस सेट के डिटेल सोल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। घंटी भी बजा दो ताकि जैसे इसका लेक्चर टू अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन आए और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और जो भी क्वेश्चन मैंने खुद से सॉल्व करने दिए ना, आप जब भी मुझे कमेंट्स में बताते हैं कि ये मैंने खुद से किया, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मुझे पता चलता है कि मैं जो आपको समझा रहा हूँ वो आपके दिमाग में जा रहा है और आप खुद से क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो। ठीक है, तो ये मेरे लिए है, आपके लिए नहीं। ये मुझे मोटिवेट करता है और वीडियोस बनाने के लिए। ठीक है, इतना कर सकते हो ना? चलो ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching this video.